Hello everyone, कैसे हो आप साब, मैं हूँ आपकी माम इलाग रानती और आज मैं क्लास 11 के अपने सभी प्यारे बच्चों के लिए लेकर क्या हूँ One Shot जिसमें हम आज चाप्टर कवर करने वाले हैं गेसो काड़ुगती सिधान, Kinetic Theory of Gases बहुत ही महत्वपुना चाप्टर और यह चाप्टर थोड़ा साब का Chemistry से रिलेट करता हुआ चाप्टर है और काफी आसान और Scoring चाप्टर है जिसको हम बहुत ही कम समय में Quick Revision करते हुए पूरा चाप्टर आज रिवाइस करने वाले है तो सभी बच्चे जल्दी से Join हो जाएंगे इस Lecture में क्योंकि लगातार आपको बहुत सारी वीडियोस लेक्चर जो है आपर मिल रहे है और वन शॉट वन बाई वन आपको जो है फटावट से मिलते जाएंगे सारे सब्जेक्ट के हमारे सारे टीचर्स की टीम सभी बच्चों के लिए खुब लग कर मेहनत कर रही है तो भाई शुरू करते हैं आज का हमारा वन शॉट का इनिटिक त्योरी ओफ गैसे इसका तो भाई टॉपिक्स हमको कौन-कौन से कवर करने वाले हैं यह हम देखते हैं यहाँ पर फटावट तो भाई हमको जो है बेसिक समझना है इसका का इनुगति सिध्धान्त उसके बा बढ़ना है आगे कि इस दाव के समीकरण से किस तरीके से हम जो गैस के पांच नियम हम लोगों ने पड़े उसको किस तरीके से हम फाइंड आउट कर सकते हैं ताप की गतिज्व्याख्या बहुत ही महत्वपूर्ण ताब की गतिज्व्याख्या का डेरिवेशन देखेंगे कुरा रिवाइस करेंगे सारा कुछ आड़ों की वर्ग माध्यमूल चाल का व्यंजग हमें आप निकालेंगे स्वतंतरता की कोटी भाई क्या होती है समझेंगे हम एक परमाडू और दो परमाडू और तीन परमाडू के लिए उर्जा के सम्विभाजन का नियम भी हमें यह लिए तो बाई यह है आपके फिजिक्स की क्लास जिसमें आप जो है इन गैसों के अनुगति सिधान के बारे में इनके डरिवेटिव पार्ट्स को पढ़ोगे ठीक है रासाहिनिक जो चीजे होती है वो आप चैमिस्ट्रिक में पढ़ते हो यहां पर आप उनके डरिवेटि के परमारु सिधान्त के बारे में पढ़ा है और रेडी केमिस्ट्री में पढ़ा है जिसको हम अनुगति सिधान्त या फिर परमारु सिधान्त के अनुसा नाम से जो है जानते हैं और आपको पता है कि किस तरीके से जो ठोड़ और गैस जो होते हैं इन में जो कड़ों का ज इतना भी नियम है जो भी concept है फिजिकली बहुत की में जो concept है उन सारे concept को इन गैस के सारे concept को जो है हम लोगों को इस चाप्टर में पढ़ना है जो गैसों के अनुगति सिद्धान के अनुसार पढ़ेंगे तो जब हम इसको पढ़ेंगे गैसों के अनुगति सिद्धान तो य एक जो है दाब और दूसरा जो है आईतन और तीसरा जो है ताब क्योंकि जब हम ये गैस की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर आपने जैसे तरलो के यांत्री गुणने में भी दाब के बारे में पढ़ा होगा यहाँ पर दाब कैसे लग रहा है विटा तो यहाँ पर है न ये गै क्या करेंगे सारे जगह पर एक रूपसे वितरिद रहेंगे एक जगह इंप सब तरब बराबर फैले हुए होंगे यहां पर इस गयांस का तापमान क्या है यह बहुत भूत भूमी का निभाता है यह तो इन तीन भहुतिक अवस्थाएं है इन तीनों "'दाब," ताप और आईतन इन तीन भहुतिक अवस्थाओं के आधार पर हम सारे जो है यहाँ पर गैसों के वहेभार के बारे में समझते हैं जिसमें पांच नियम है बॉयल का नियम, चार्स का नियम, दाप का नियम आवकरद का और डालन का आशिक दाप का नियम, जब हम बात करते हैं BOL के नियम की, तो BOL के नियम में जो है यहाँ पर ताब मान को जो है, एक दूसरे के विक्रमानुपाती हो जाएँगे, जब यहाँ पर समानुपाती का चिन्ना उटाएँगे, तो हमको इस तरीके से पीवी बराबर य जब यहाँ पर हम ग्राफ बनाएंगे दाव और आईतन के बीच का तो यह ग्राफ बहुत ही महत्वपुन है जब आप उश्मा गत्की पढ़ोगे तो वहाँ पर यह ग्राफ आपका जो है काफी काम आता है ठीक है तो यह आदर्श गैस जो बॉल के नियम का पालन करते हैं तो कि होता क्या है आदर्श गैस और वास्तविक गैस का मतलब क्या होता है आदर्श रूप में जो हम समझते हैं कि यह पूरा पूरा एक्जेक्ली व्युत्क्रमानुपाती होगा लेकिन है ना एक्जेक्ली व्युत्क्रमानुपाती नहीं होता वहाँ पर थोड़ा थोड़ा change आपको देखने के लिए मिलता है तो वो व्यवारिक रूप में वास्थवीक रूप में थोड़ा सा आदर्श रूप से अलग पाया जाता है यलो लाइन से आपको प्रदर्शित किया गया है चार्ल्स के नियम के जब हम बात करते हैं तो प्राल्स के नियम में जो है क्या होता है दाब कॉंस्टेंट रखा जाता है क्या कॉंस्टेंट रखा जाता है और जब दाब कॉंस्टेंट होता है तो आईतन और ताप के बीच हम लोगों को संबंध प्राप्त होता है आईतन समानुपाती होता है ताप के ठीक है और जब यह से ग्री directly बनाइए तो यहां पर यह ़िया आप देख पारे हो पिंक कलर की लाइन यह जो है आदर्ष्गेस के लिए जो है यहां पर को दश यहां पर यहां पर आदर्ष्गेस के लिए दर्शाती है वास्तविक्ता में क्या होता है. यह सफेध रंग की लाइन आप देख पारे हूँ. वास्तविक्ता में जो है आपका यह इस तरीके से आईतन और टाप के बीच का ग्राफ जो है, बन पाता है, इसके बाद हम दाब के नियम की बात करते हैं. तो यहाँ पर दाब के नियम में जो है दाब और ताप के बीच का संबंध हमको प्राप्त होता है जिसमें आपका आईतन नियत रहता है और बिल्कुल यहाँ पर जो है दाब समानुपाती होता है ताप के तो बिल्कुल अगर हम एक से अधिक निकायों के लिए देखे तो यह यहां पर भी हमें वैसे ही प्राप्त होगा जैसे यहां चार्ल्स के नियम में प्राप्त हुआ था आइतन और ताप के बीच यहां पर दाब और ताप के बीच मिल रहा है और यहां पर भी आदर्श गैस के लिए और वास्तविक गैस के लिए जो है यहां पर आप ग्राफ दे तीनों चीज समान है दो अलग अलग गैसों के लिए दो अलग अलग गैसों के लिए मानलों की एक जो है हाइडरोजन गैस के लिए है एक जो है मानलों की ऑक्सिजन गैसों के लिए दो अलग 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 गैसों के लिए तीनों चीजे अगर समान है तो यह नियम यह कहता है आ कि दोनों में अणों की संख्या समान रहेगी अगर ये ढाबताप के के लिए कि यह आवोग्रादों कानियम कैलता है और यहां पर यह जो हında को कि प्रदर्शित करता है जिसका क Canal जमान होता है कि 1 जो अणों की संख्या होगी जो capacity zijn Heck 6 0.3 6 10 किется तेइस यह आवोग्रादो संख्या कहला दी है यह जो है अणूओं की संख्या में आवोग्रादो नियम को जो है यहाँ पर शो करता है ठीक है अब इसके बाद पाँचवा और आखरी नियम डॉल्टन की आंशिक डाप के नियम की जब हम बात करते हैं तो यहाँ पर अगर हम तीन अलग अलग प्रकार के गैस ले रहे हैं जैसे कि मानलो हमने एक गैस लिया है नाइट्रोजन एक गैस लिया हाइड्रोजन और तीसरा गैस लिया मानलो की ऑक्सिजन तो तीन अलग अलग अगर गैस हम लोगों ने ली है तो तीनों का अगर मिश्रण हम कर देते हैं मिश कर देते हैं तो उनके अप मिश्रत जो गैस है ठीक है उनके मिश्रत जो गैस है वहाँ पर कुल दाब कितना होगा तो तीनों के अलग अलग दाब के योग के बराबर वहाँ पर कुल दाब होगा यह क्या कहलाता है डॉल्टन का आशिक दाब का नियम कहलाता है अब परिक्षा में आपको लिखना कैसे है आप देख सकते हैं यहां पर स्क्रीन शॉट ले सकते हैं फड़ा वट से जो जो सारी चीजे मैंने आप लोगों को समझाई है ग्राफ भी मैंने आप लोगों को समझाया है सारा कुछ यहां पर लिखा हुआ है जल्दी से फड़ा वट से ले सकते है screenshot अब इसके बाद हम यहाँ पर जो है जैसे boil का नियम जब हम लोगों ने पढ़ा तो boil के नियम में हमको जो है अनो घनत्व के रूप में भी boil के नियम को हमको यहाँ पर देखना होता है तो अगले चार नियम देखने से पहले एक बार मैं आपको फड़ा फड़ से बता देती कि अनो घनत्व के रूप में boil का नियम कैसे होता है तो यहाँ पर यह जो N है वो क्या है गैस में अनो का घनत्वा ठीक है और यहाँ पर N क्या है N जो है अनो की संख्या है N क्या है अनो की संख्या और अनो घनत्वा जो वो है क्या हो जाएगा एकांक आईतन में अनो की संख करती है और यहां पर जो है हमने क्या किया वी को इधर ले गए और यहां पर अणुग घर्णत्व को यहां से हम लोगों को एक नया नियतांक प्राप्त हो गया के डेश ठीक है तो ये भी महत्वपुन है इस चीज को आपको समझना क्योंकि ये रिलेशन फिर आगे चलके आपको जो है काम आएगा आगे चलके ये रिलेशन आपको काम आएगा और यहां पर अणु घनत्व या फिर एक आंख आईतन में अणुओं की संख्या को हम जो है एन बटे वी की साथ सांथ इस तरीके से एन बटे आवोग्रादो संख्या के रूप में भी इस तरीके से भी लिखते हैं ठीक है इस तरीके से भी लिखते हैं तो इसलिए आप जो है इस पॉइंट को भी नोट कर लेंगे सेकेंड नियम जो है जो आपको कि हम इस कंडिशन म मिलता है आईतन समानुपाती होता है ताप के यह हमको कहा से मिलता है तो इस नियम के द्वारा क्या होता है कि निश्चित रव्यमान पर अगर हमको क्या करना है अगर हमको गैस का तापमान 1 Degree centigrade बढ़ाना है या फिर घटाना है तो एक डिग्री बढ़ाने या घटाने के लिए जो शुन्य डिग्री पर उसका आईतन होगा उस आईतन का एक बटे 273 भाग बढ़ जाता है या घट जाता है ठीक है तो वहां से जो है हम लोगों को ये यहां पर तो यहां पर जो है इस तरीके से चाल्स का नियम हम लोगों ने देखा तो यह हम लोगों को सरल रेखा प्राप्त होगा यह थे छेंज यहाँ पर प्रॉप्त होता है, सेम भिल्कूल जैसे कि हमने वहाँ पर दाब को निश्चित रखकर, फिक्स रखकर, नियत रखकर, यहाँ पर जो हम लोगों ने देखा था किसके लिए, चार्वस के नियम में, वही चीज़ यहां पर हम आयतन को नियत रखते हुए देखेंगे, नियत आयतन के लिए फिर हमको यह relation मिलता है और साथ ही साथ यहां पर मतलब यहां पर दाब और जो time में हम यह relation हमको जो मिलता है यहां पर हमको परिवर्तन किस तऱ से देखने मिलता है तो बिल्कुल इसी तरीके से कि अगर हम निश्चित रव्यमान के लिए नियत आईतन पर क्या करेंगे ताक मान को अगर एक डिग्री सेंटिग्रेट बढ़ाएंगे या घटाएंगे तो सुन डिग्री दाब के लिए जो उसका मान होगा उसका एक बटे दो सो तर्वा भाग क की बात करते हैं तो यह तो बहुत ही आसान है कि अगर हमारे पास दो तरह की गैसे है और समान दाब समान दाब और समान ताप पर क्या होता है गैसों के आईतन में अड़ों की संख्या क्या होगी गैसों के आईतन में अड़ों की संख्या जो है समान होगी आवग्रादों का नियम कहलाता है और ये वैल्यूस में आपको जो बता चुकी हूँ फड़ावर से ले सकते हैं आप स्क्रीन शॉट बढ़ते हैं आगे पांच में नियम की तरफ आंशिक दाप का नियम तीन अलग-अलग गैस का मिश्रण यहां पर अगर है तो कुल दाप जो है तीनों के separate दाप के योग के बराबर होगा बढ़ते हैं आगे और आदर्श गैस की बात करते हैं तो जो हम लोगों ने अभी गैसों के व्यवहार के बारे में पढ़ा जिसके अनुसार हम लोगों को कुछ नियम प्राप्त हुए अगर जो गैस उन नियमों का पालन करते हैं उन सभी नि किया जाता है अब इनके गुण क्या होते हैं इनको हम देखेंगे लेकिन हमको जो रिलेशन प्राप्त हुआ है आदर्श गैस के लिए यह आदर्श गैस समी करण के नाम से जाना जाता है इस यह कैसे प्राप्त होता है तो यह बाइल और चार्स के नियम से ही हमको प्राप् अतहा पालन करेगा यादर्स गैस का पहला गुड़ होगा आईतन प्रिशार गुड़ांक या दाब गुड़ांक की जब हम बात करते हैं तो ये दोनों क्या होंगे बराबर होंगे गैसों में दोनों क्या होंगे आईतन और दाब गुड़ांक जो है बराबर होंगे गैसों मे इस गैस के अणूओं का आकार गैस के आईतन की तुलना में क्या होता है लगभक नगण्य होता है क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यह पूरा आईतन है और इसका यह एक अणू है तो अगर आईतन से इस एक अणू की अगर हम तुलना करें तो नगण्य के बराबर ही होगा और यहां पर यह इतना नगण्य है कि यहां पर किसी भी तरीके का आकर्शन बल भी कारे नहीं करेगा क्योंकि जब हम आकर्शन बल याने की हम गुर्त्वा आकर्शन द्रव्यमान पर आधारित आकर्शन बल की बात करें तो गुर्त्वा चोटा है कि यहाँ पर गुत्वा कर्शन बल जो है नगन ने होगा बिलकुर भी प्राप्त नहीं होगा ठीक है तो यह जो है आपका गैस आदर्श गैस के जो है गुण हो गए अब जो हम लोगों ने आदर्श गैस समीकरण की बात करी यह समीकरण की बात यह हमको मिला कैसे त ठीके तो एक साथ अगर लिखते हैं तो इस तरीके से हमको क्या प्राप्त होता है समीकरण समान उपाती का चिन्न हटाने से हमको प्राप्त होता है नियतांग ठीके यहाँ पर यह जो नियतांग का हमको प्राप्त हुआ है ठीके तो यहाँ पर जब हम बात करते हैं गैस की गै औरस गैस नियतांक है यहां पर नियतांक के रूप में और हो जाएगा एक मोल गैस के लिए लेकिन अगर एन आगर घैस है तो वहां पर जो है हम इस रिडबर्ग कॉंप्र हम एं भी लिखेंगे तो इस तरीके कि हम बात करते हैं तो भाई यहां पर जो कुछ व्याज्यानिक के नाम दिये गए है आर क्लासियस और जे जी मैक्सवेल ने जो भी अनुओं की गती है जैसे कि आप यहां पर डाइग्राम में देख पा रहे हो कि यह अनु लगातार गती करते रहेंगे यहां पर जो है न स्थ बात कर रहे हैं जिनको मैक्सवेल और क्लासियस जी ने जो है प्रतिपादित यहां पर किया है इसको हम गैसों का निरभर करता है और यहां पर आड़ 국 public शोधान के बारे में जो है यहां पर बताया गया है कि एडुचिद्धान के जो है चोटे-चोटे कड़ों से मिल कर बन सबी जगा से समान होते हैं और इनको जो है द्रव्यमान बिंदू माना जाता है क्योंकि बहुत ही छोटा कण होता है किसी भी प्रकार का बल कारिय नहीं करता है तो यह गुड़ है गैसों के अडूगति सिधान और उनके आदर्श गैस के जो गाडूगति सिधान और उनके कि ओके तो यहां पर एक पॉइंट आपको जो है बताए गए हैं यह पूछा जाता है थ्योरी क्वेश्चन एक्जाम में तो बिलकुल यहां पर जो है आगे नेक्स पॉइंट जो है यहां पर बता रहा है कि अडू जो है सभी संभाव दिशाओं पर अभाई की धर भी घु रहेगा बिलकुल फैला रहेगा और मालो की दो यहां पर अणू के बीच में क्या हो रहा है आपस में टक्कर हो रहा है या फिर एक अणू जो है दूसरे अणू से ऐसे टकर होंगे एक से दूसरे से जब टकर होंगे तो यहां पर इनके बीच की जो गती होगी वो सरल रेख बिंदू से दूसरे बिंदू तक एक अडू के द्वारा जो तैय की गई दूरी है वो मुक्त पत्याने की फ्री पाथ कहलाती है किसी भी टकरों में लगने वाला समय क्या होता है बहुत ही नगर्न होता है और मुक्त रूप से अडू क्या करते हैं गती करते रहते हैं अब यह जैसे गती कर रहे थे पहले जैसे वैसे ही हो जाते हैं मतलब गती जुर्जा उनमें निरंतर लगातार बनी रहती है ठीक है और यहां पर गती जुर्जा बदलती नहीं है बिल्कुल इसलिए इनको पुनतहा प्रत्यास्त कहा गया है और वांकी अनों का द्रव्यमान काफी जिरंतर टकराने की वज़ा से दिवार को क्या करता है समवेग प्रदान करता है मतलब कि जो बार बार यहां पर गैस के अनों क्या कर रहे हैं इस बरतन की दिवारों से टकरा रहे हैं ठीक है टकरा रहे हैं तो टकर की वज़ा से आप लोगों ने देखा होगा समवेग में क् दिवार के पास चला जाएगा ठीक है तो वहां से क्या होगा उन अनुओं के कारण दिवार पर दाब आरोपित होगा और यहां पर इस आदर्श गैस के दाब के लिए हम लोगों को पूरा डारिवेशन देखना है ठीक है तो इस सरीके से इन सारे भौतिक गुरों पर आधारि है जैसे कि मान लोग की ये क्या है एक पात्र है अब इस पात्र में क्या है मान लोग की गैस के अणौ है ठीक है अब ये गैस के अणौ क्या हो इस बरतन के आईतन से यहां पर क्या होगा इस कड का टक्कर होगा जब टक्कर होगा तो आपको संघट आप लोगों ने पढ़ा है कि वहां पर क्या होता है संवेग जो है स्थानांतरित हो जाता है ठीक है संवेग संदक्षन के नियम के आधार पर क्या हो जाएगा कि यहां प बार आपने तरलो के यांतरी-गुर्ण में भी पढ़ा कि रहा जब यहां पर कंड़ कर राएंगे तो यहां पर क्या रोपित होगा नदाव अरॉपित होगा जो एक काँ कर शेटर फलंड में कितिना बल आरॉपित कर रहा है जहां से हम लोगों can all the दाब प्राप्त होगा और यहाँ पर यहाँ पर जो इस्थाई रूप से लगातार गैस के गाड़ निरंतर गती करते रहेंगे क्योंकि उनकी गते जूर्जा बनी रहेगी लगातार बने रहेगी तो लगातार जो है दाब आरोपित होगा आप जैसे कि आप बात करोगे मानलो की पानी आपने थोड़ा सा बचा है बांकी जगह में हवा भरी है नीचे में मानलो की थोड़ा द्राव भरा हुआ है ठीक है कभी-कभी बॉटल गलती से अगर पिचक जाता है ठीक है तो अगर देखना धकन खुलना तो वो automatic जो है आपके atmospheric दाप की वज़ा से automatic कभी-कभी क्या हो जाता है सीधा हो जाता है क्योंकि हमारे atmosphere में gas मौजूद है और वो क्या लगातार दाप आरोपित करते हैं और यहिए जस्ट मैंने आपको एक्जामपल के लिए बताया यही क्या है gas का बलदाब कहलाता है जिसके बारे में हमको देखना है derivation तो भाई यहाँ पर जो है एक आईताकार हम लोगों ने क्या लिया है एक आईताकार हम लोगों ने पात्र लिया एक घं लिया है हम लोगों ने ठीक है एक घं लिया है जहाँ पर इस आईतन में इस item में gas के कड़ मौजूद है अब ये gas के कड़ किधर भी गती कर सकते हैं है ना x अक्ष में y अक्ष में या z अक्ष में किधर भी गती कर सकते हैं तो मालो यहाँ पर हम एक कड़ को example लेते हुए देख रहे हैं सिर्फ एक कड़ की बात करें फिर हम n संख्या में जितने भी यहाँ पर कड़े उन सब की बात करेंगे अब यह किधर भी गती करेगा और इनका वेग क्या होगा वेग बहुत जयादा अधिक अध्रव्यमान निंगर्णय। इसके बारे में हमने पड़ा वेग तीनों धिशाओं में अगर हम बात करें तीनों अक्ष में तो VX, VY, VZ यहाँ पर ले लिया गया, यह क्या होगा, मालो कि यहाँ पर दिवार से टकराया, टकरा कर क्या हो जाएगा, यह विपरीद दिशा में उसी वेग से वापस आ जाएगा, पर वेग की दिशा बदल गई, वेग की दिशा बदल गई, ठीक है, तो इसलिए हम लोगो तो कि यहां पर कर देगा तो दिवार का सम्वेग के विप्रीत चिन्ह में हो जाएगा तो जब हम यहाँ पर कड़ के समवेग की बात करते हैं कि समवेग में परिवर्तन की जब हम बात करते हैं अणू के समवेग में जब परिवर्तन की बात करते हैं तो समवेग बराबर द्रव्यमान गुड़ा वेग और समवेग में परिवर्तन अणू के समवेग में परिवर्त से जितने छेत्रफल से यहां पर यह टकरा रहा है और जितना विस्थापन उत्पन हो रहा है जिसकी वज़ा से यहां पर दिवार का आईतन भी महत्वपुन होगा तो यहां पर हम दिवार का आईतन जो है यहां पर निकालेंगे तो दिवार का आईतन यहां पर छेत्रफल आपर वेग गुड़ा समय से हम लोगों को VX डेल्टा T प्राप्त होता है VX इसलिए ले रहा है सरल रेखा में गती कर रहा है तो किसी एक अक्ष की गती को हम यहाँ पर ले रहे हैं दिवार का आईतन इस समवेग में परिवर्तन के लिए हमको प्राप्त हुआ ठीक है अब द डेल्टा T समय में अनुओ द्वारा दिवार को दिया गया समवेग हम लोगों ने यहाँ पर देखा तो यहाँ पर जो हम लोगों ने दिवार का समवेग और दिवार के आईतन को जब यहाँ पर गुणा किया तो हमको यहाँ पर जो है डेल्टा T समय में अनुओ द्वारा पर बल की बात करेंगे, तो बल के बारे में हम लोगों ने न्यूटन की गती के द्वितिय नियम से देखा है, जो समवेग में, जो समवेग हमको प्राप्त होता है, जितने समय में प्राप्त होता है, है ना, जो समवेग में परिवतन की दर है समय के साथ, वो क्या कहलाती है, बल कहलाती है, तो यहाँ पर अणों द्वारा लगने वाला बल, अब यहाँ पर हम जो है, यहाँ पर जब हम लोगों ने यह देखा, ठीके, तो यहाँ पर हम लोगों ने अणों की संख्या को भी कंसिडर किया है, ठीके, तो यहाँ पर हम लोगों ने अणों की संख्या को भी आप लिख सकते हो और N-O के द्वारा दिवार पर लगाने वाला जो बल है वो आपको प्राप्थ होगा N-M-V-X का वर्ग A ठीक है अब देखो बल प्राप्थ हो गया अब एकान को शेत्रफर्प में लगने वाला बल जो है दाब कहलाता है तो आपका पास्कल के नियम से मिल गया N-M-V-X का वर्ग समी करन नमबर 4 हो गया ठीक है अब हम लोगोंने क्या बात करी थी हमने बात करी थी एक कण की एक अक्ष पर गती की लेकिन यह स्वतंत्रहे तीनों अक्ष पर गती करने के लिए एक स्वतंत्रहे और हमको कुछ ठीक से पता नहीं है कि वो किधर तो हमको उसका आउसत निकालना पड़ेगा आउसत वेग निकालना पड़ेगा तीनों ही अक्षो पर अब तीनों ही अक्षो पर जो आउसत वेग है हर अक्ष का आउसत वेग एक दूसरे के बराबर होगा ठीक है पर तीनों का जब हम आउसत निकालते हैं मतलब कुल वेग का आउसत जब हम निकालते हैं तो हमको किसी एक कंड के लिए, कुल वेग का आउसत 1 बटे 3, एक बटे 3, वी बार का वर्ग, ये बार जो है, ये प्रदर्शित करता है कि यहाँ पर जो है, हम आउसत वेग की बात कर रहे हैं, सारे अणोंों के लिए ठीके, तो यहाँ पर हम क्या करने में VX की जगहा पर तो हमको ये समीकरन प्राप्थ होगा अब यहां पर N अनों की संख्या एक काम काईतन में अनों की संख्या N के जगहा में N बटे V हमने जब रखा तो हमको ये दाब का एक अती महत्वपूर्ण सुत्र प्राप्थ हुआ इस दाब के महत्वपूर्ण स कि पांचों नियम को भी घ्याद कर सकते हैं हम उर्जा के बारे में भी बता सकते हैं और काफी सारी चीज हम बता सकते हैं जो हम वन वाईवन करके आगे फड़ावड से आगे बढ़के देखते जाएंगे and I hope कि आप लोगों को इस one shot में बहुत जादा मज़ा आने वाला है क्योंकि ये अध्याय आपके लिए बहुत सरल रूप में बहुत ही कम समय में कुण रिविजन के साथ ये one shot आपके लिए ले करके मैं आई हूं आपके मामिला करांती बढ़ते हैं आगे आदर्ष गैस के दाब समीकरन के साथ ठीके तो ये जो आदर्ष गैस का दाब समीकरन हम लोगों ने ग्याद किया है ठीके तो इस समीकरन में हमको दाब और ऊर्जा गहनत्व के बीच का संबंध बताना है ठीक है तो हम बात करते हैं गैसों के घहनत्व की घहनत्व को हम प्रदर्शित करते हैं रो से द्रव्यमान बटे आईतन घहनत्व जो है गैस के घहनत्व की हम यहाँ पर बात कर रहे हैं तो यहाँ पर एन अणों की संख्या है और हर एक का सुत्र हमको गैस के घनत्व के रूप में यहां पर प्लाप्त हुआ एक बटे तीन रो वी का वर्ग गैस के घनत्व के रूप में अब क्योंकि हमको दाब का सुत्र गैस के घनत्व के रूप में हमको जब प्लाप्त हुआ इस सुत्र में हमने उपर और नीचे में क्या किया है उपर और नीचे में हम लोगोंने दो बटे दो का अंश और हर में गुणा किया है क्योंकि हमको उर्जा घनत्व से के साथ और दाब का एक दूसरे से संबंध हम लोगों को ग्याद करना है ठीक है तो उर्जा घनत्व का संबंध ग्याद करने के लिए दो बटे दो का जब ह हमको प्राप्त हुआ काफी महत्वपुन संबंद आगे आपको काम आने वाला है जरूर स्क्रीन शॉट लेंगे बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं अरुगति सिध्धान्त से गैसों के नियमों की वित्पत्ती तो यह जो समीकरन हमको आदस गैस के दाब का जो समीकरन प्राप्त हुआ है ठीक है तो हम लोगोंने पांच नियम पढ़े थे क्या नियम कितने नियम पढ़े थे हम लोगोंने पांच नियम पढ़े थे पांच नियम बॉयल का नियम चार्ल्स का नियम दाब का नियम आवोगरादो संच्छा का नियम और प अभी नियमों की क्या कर सकते हैं उन सभी नियमों की हम व्युत्पत्ति कर सकते हैं तो बिल्कुल आप यह कर पाएंगे बहुत ही सरल है बहुत ही आसान है आपको simply यहाँ पर कुछ भी नहीं करना है इस MN बटे V की जगह में आपको जो है वैल्यूज रिप्लेस करते जाना है और ये सारे जो है आप समी करण जो है ग्यात कर सकते हैं ग्यात कर सकते हैं व्यत्पत्ति हम कर सकते हैं तो ये हम पढ़ते हैं आदर्श गैशों के नियमों की व्यत्पत्ति अनुगति सिध्धान्त से ठीक है तो ये हो गया आपका P बराबर P1 प्लस P2 प्लस P3 ठीक है बढ़ क्या किया हम लोगों ने देखो यहां पर पहले भी हमको यही सारी चीज़े करनी है तो बहुत ही आसान है कुछ भी नहीं रखा है एक बार आपको रिवाइस जरूर करना है उस चीज को यहां पर भी हम क्या कर रहे हैं यहां पर जो है हम वी को जो है इधर ले करके जा रहे हैं तो PV बराबर गैस के आदर्श गैस समी करण से हम लोगों को ये PV बराबर RT एक मोल गैस के लिए जो प्राप्त होता है तो ये जो हमको राइट साइड में एक बटे तीन M and V का वर्ग जो प्राप्त हुआ है इसको एक्वेट कर रहे हैं हम यहाँ पर RT से ठीक है RT से ही कुट करने के बाद लेफ साइड में फिर से हम क्या कर रहे हैं दो बटे दो का अंश और हर में गुणा कर रहे हैं ठीक है क्योंकि हमको गतिज व्याख्या करनी है तो गतिज उर्जा का समी करण एक बटे दो उसमें पाया जाता है तो एक बटे दो किसी तरीके से हमको य राइट साइड में राइट साइड में सारी चीज लेकर जाने के बाद हमको राइट साइड में एक यहाँ पर आर बटे एन यहाँ पर रिडबर कॉंस्टेंट बटे यहाँ पर एक आंक आइदर में अणों की संख्या एन प्राप्त हुई ठीक है अब यहाँ पर यह जो आर ब T ai a, तो उसके जगा पर हम लोग यह relation जो है, इस्तिमाल कर सकते हैं, यहाँ फिर R बराबर हम लोग इसको, R बराबर KT भी हम इसको, R बराबर KT हम इसकी जगा में क्या कर सकते हैं, इस्तिमाल नहीं, यहाँ पर गलती से जो है R by T लिखा गया है R by N होगा ठीक है प्लीज क्लियर कर लो यहाँ पर R बराबर बोल्ड मेंट कॉंस्टेंट गुड़ा N इस तरीके से भी कहीं पर हमको values रखने की आवशिक्ता पर सकती है तो इस relation को आपको ध्यान रखना है और यहां से हमको पदा चलता है कि जो लेफ साइड में हम लोगों को गतिज उर्जा का समीकरण हम लोगों को प्राप्त हुआ है और राइट साइड में हम लोगोंने तीन बटे दो के टी जो प्राप्त किया है यहां पर ठीक है तो यहां पर ये तीन बटे दो और ये क्या है बोल्ट्समेंट कॉंस्टेंट है तो यहां पर हमको जो है रिलेशन प्राप्त होता है गतिज उर्जा का परम ताप के सांद की एक बटे दो तो मतलब ताप की गतिज उर्जा जो होती है किसी भी गैस के लिए वो परम ताप के समान उपाती होती है अगर ताप शुन्य होगा तो वेग भी सुन्य हो जाएगा और वेग शुन्य होगा तो गैस के अनुओं में कोई भी प्रकार से गतिज उर्जा नहीं होगी तो square, man. हम लोगों को यहाँ पर प्राप्त करना है. यहाँ पर भी हम क्या करेंगे जो हम लोगोंने आदर्श गैस के दाब का समीकरण ग्याद किया है. इस आदर्श गैस की दाब के समीकरण का इस्तमाल करते हुए फिर से हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं इस V को हम लेकर जा रहे हैं लेफ साइड में फिर से हमको प्राप्थ हो गया PV ठीक है तो यह जो समीकरण है यहाँ पर हम लोगों ने स्मॉल N और कैपिटल N के जगह में कैपिटल M लिखा है अणों की संख्या और प् हम लोगों को व्यंजक निकालना है तो हम यहाँ पर क्या करेंगे वेग के वर्ग को सारे बांकी सारी चीज़े हम ले गए कहां राइट साइड में ले गए हम तो यहाँ से हम लोगों को क्या प्राप्थ हो गया वर्ग माध्यमूल चाल का व्यंजक प्राप्थ हो गया वर्ग मूल 3RT बटे क्यापिटल M भाई अब यह जो है पहला समीकरण है चार वर्ग माध्यमूल के हमको समीकरण प्राप्थ होने है तो यह जो पहला है वो पहला रूप है ठीक है पहला रूप है इसके बाद अगल जो है समाने रूप से जैसे हम वर्ग माध्य मूल चाल निकालते हैं तो सबसे पहले हम लोगों ने क्या किया सारे अनुओं के वेग का वर्ग मानलों की एन संख्या के अनुओं है तो उन एन संख्या के अनुओं का प्रत्येक का वेग V1 V2 V3 VN तक का होगा ठीक है VN तक का हो ग्सकाल का वर्ग माध्यमूल या चाल का वर्ग माध्यमूल, आप कहा सकते हैं यह हमारा दूसरा समीकरण, दूसरे रूप में हम लोगों नहीं यहां पर ROOT Mini SQUARE मान परापत किया है, चाल का, इसके बाद अगला जो समीकरण है वो आपके पहले समीकरण से ही परापत होगा, यह जो capital M है जिसकी जगह हम लोगों ने small M और N की जगह जो यहाँ पर capital M रखा था वापस से हम यहाँ पर small M और N जब रख देंगे तो R बराबर, R बराबर K N आपको पता है R बराबर K N यहाँ पर मैंने आपको बताया बिल्कुल इस समीकरण में R बराबर K N रखेंगे और यहाँ पर आप capital M के जगह में small M और capital N रखेंगे N N और cancel हो जाएगा और आपको यह नया रूप में तीसरा समीकरण प्राप्त हो जाएगा 3 K T बटे small M अब अगला समीकरण जो है यह आपने जो दाब और उर्जा घंत्व का relation आप लोगों ने देखा दाब और उर्जा घंत्व का जो relation आप लोगों ने देखा था यहाँ पर बिल्कुल इस relation से जो है इस relation से जो है आप लोगों ने इस relation की सहाईता से चौथा रूप VRMS मान का जो है यहाँ पर ग्याद किया तो इस तरीके से चार समीकर हम लोगों को वर्गमाध्यमूल के लिए प्राप्त हुए हैं स्क्रीनशॉट ले सकते हैं फड़ाफट बढ़ते हैं आगे और यहाँ पर हम बात करते हैं यहाँ पर हम बात करते हैं किसकी अणों के वर्गमाध्यमूल के व्यंजग जो हम लोगों ने प्राप्त किये हैं चार व्यंजग उनमें हम जो है रिजल्ट जो है देखते है कि जो VRMS मान होता है वर्गमाध्यमूल चाल जो होता है वो क्या होता है ताप के समा ताप के लिए या फिर दर्वेमान को शुन्य रखकर अगर आप देखेंगे तो आपको जो है अगर ताप शुन्य रहेगा तो वेक सुन्य रहेगा वेक सुन्य रहेगा तो वैसे भी हम लोगों ने ताप की गतिज व्याक्या यहाँ पर देख रही है कि हमारी जो गैस के अण अणों की माध्य गतिज उर्जा का यहां पर समीकरन हम लोगों ने लिखा है तो ये कुल अणों की संख्या के द्रव्यमान के लिए कुल द्रव्यमान के लिए यहां पर क्या लिखा गया है आपको कुल द्रव्यमान के लिए यहां पर गतिज उर्जा जो है आपको लिख करके बताई गई है ठीक है गतिज उर्जा जब यहां पर आपको लिख करके बताई गई है इसके बाद आप देख सकते हैं कि जो वेग का हमको समीकरन वर्ग माध्यमूल जो हमने रूप में प्राप्त हुई तीन बटे दो आर्टी के रूप में, ठीक है, तीन बटे दो आर्टी के रूप में, हमको निकालना है माध्य गतिज उर्जा, ठीक है, तो माध्य गतिज उर्जा मतलब आउसत एवरेज, स्वारी, हाँ, गतिज उर्जा, आउसत एवरेज गतिज उर्जा को हम E, A, V से यहाँ पर रेप्रेजेंट कर रहे हैं, ठीक है, तो जब हम यह जो उर्जा हम लोगों ने निकाला, अगर हम इसमें क्या करेंगे, अनुओ की संख्या का भाग देंगे, तो हमको यहाँ पर उसक गतिज उर्जा प्राप्त होती है, तीन बटे दो, आर ब बटे N, बिल्कुल, और यहाँ से हम लोगों ने क्या किया है, आर बटे N के जगहा में यहाँ पर बोल्ट्समेन यह तांक का जब रखा, तो औसत माध्य गतिज उर्जा, यहाँ पर अणों की माध्य गतिज उर्जा का, यह हमको सुत्र प्राप्त होता है, ठीक है, कुछ च कि ताप पर गतिज उर्जा की निर्भरता है, यहाँ पर भी गतिज उर्जा की निर्भरता ताप पर है, परम शुन्य ताप के लिए क्या हो जाएगा, वेग भी शुन्य हो जाएगा, और अणों की गतिज उर्जा और माध्य उर्जा, दोनों की दोनों ही क्या हो जाएगी दोनों की दोनों ही यहाँ पर शुन्य हो जाएगी तो अन्यों की माध्य गतिज उर्जा भी हमने यहाँ पर देख लिया है स्वतंतृता की कोटी की हम यहाँ पर बात कर रहे हैं तो स्वतंतृता की कोटी से क्या तात्परे है तो भाई की मान लोग की हमने क्या किया एक किसी स की बात करें उसके अंदर जो है जो भरी हुई है स्वतंतरता की कोटी क्या बताती है कि कितने स्वतंत्र गतियों की संख्या है मतलब कि उस निकाए में संभव स्वतंत्र गतियों की संख्या जो है गैस के अनुओं के लिए बताती है जिसका हम नाम देते हैं स्वतंतरता की करण में देखा यह क्या कहलाती है स्वतंतरता की कोटी जैसे कि मान लो कि अगर मैं गैस के एक अणू के लिए बात करूँ ठीक है तो एक अणू कितने स्वतंतर गतिया यहाँ पर इस एक अणू के लिए संभाव है तो जैसे हम लोगों ने दाप की जब गति जब आक्षा की तो वहाँ पर हमने एक अणू के बात की दी तो यह जो है बिल्कूल एक्स अक्ष वाई अक्ष और जैड अक्ष मतलब की तीन अक्षों में यहाँ पर जो है गैस के अणू की जो गति है वो संभाव है ठीक है तो यहाँ पर एक अणू के अगर हम स्वतंतरता की कोटी की बा आढ़ा कі टत्व कि तो बोन जालों के 2 गैस का तत्व है तो तो सकता है कि तो 1 निरभर सवन siya ठीक है अब जैसे कि हम यहाँ पर स्वतंतरता की कोटी को जो है इस तरीके से भी समझ सकते हैं जैसे कि अगर हम एक तार है और उस तार पर अगर चीटिया चल रही है तो उस चीटी के लिए स्वतंतरता की कोटी कितनी हो जाएगी एक क्यों कि है न वो उस एक तार के अक्षप दिवार पर छिपकली चल रही है तो सता पर चल रही है अब समतल सता है तो समतल सता पर किज़ीरा चल रही है दो हो गई ठीक है आप जैसे तितली हवा में अगर उड़ रही है तितली हवा में अगर उड़ रही है तो वो किसी भी दिशा में उड़ सकती है कि इस अणू की तरह गैस के अणू की तरह ठीक है तो यहाँ पर स्वतंतरता की कोटी उस तितली के लिए कितनी हो जाएगी तीन गुणनी स्वतंतरता की कोटी मतलब की वो आगे बढ़ भी रही है और साथ साथ वो क्या कर रही है गुणन गती भी अगर कर रही है ठीक है ऐसा भी पॉसिबल है तो गुणन गती करते हुए अगर आगे बढ़ रही है तो वो गुणनी स्वतंतरता की कोटी हो गई कमपनिक स्वतंतरता की कोटी मतलब की आगे भी बढ़ रही है और सांथ ही सांथ क्या कर रही है कमपन भी कर रही है क्या कर रही है बिल्कुल कमपन कर रही है अगर मान लोग कोई करण कमपन करते हुए आगे बढ़ेगा तो इस तरीके से वाइब्रेट होते हुए आगे तो यहाँ पर यहीं तीन प्रकार हम लोगों हृफ किसी और उब की संख्या के लिए ग्याद करनी है, तो हम सुत्र के द्वारा ग्याद कर सकते हैं, इस सुत्र को अभी आपको समझने की जरुवत महीं होती है, क्यों कि यह सुत्र का इस खरेएं की और अग fotos कर दे बदानी है, तो यह हम लोगों को यहां पर stable की सहाईता से समझ में आएगा ठीक है तो stable की सहाईता से जब हम समझेंगे तो यहां पर हम तीन चीजों के लिए समझने वाले हैं गैस की परमाणुकता के अधार पर एक परमाणुविक गैस हीलियम नियान और आरगन एक परमाणुविक गैस होते हैं जहां पर इन गैस के मतलब की यहां पर कहना चाहिए कि एक एक अनू जो है गती करते हैं ठीक है लेकिन यहां पर जब द्वी परमाणूविक गैसों की बा इस पास अगर हम करते हैं तो जैसा कि स्टू और हम रहे हैं थिया ये पानी सुत्र होता पर बात हम इस परिये हैं तो यहां पर हो जाएंगे हैं हाइडोजन के दो दो प्लस ओक्सिजन कि हैं तो दीन-पर्माणविक हो गये teak ठीक है लेकिन हम रेखिये त्री परमाणविक की अगर बात करें तो यहाँ पर यह एक कार्बन हो गया यह ऑक्सिजन हो गया और यह क्या हो गया ऑक्सिजन तो इस तरीके से रेखिये तीन परमाणविक जो है वो आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पर भी परमाणवों की संख्या और यहां पर जो है यहाँ पर मालब की यहां पर देखोगे ठीके है तो परमाणवों की संख्या यहां पर कितनी हो गई दो द्वी परमाणवी कहा जा रहा है लेकिन है यह साथ साथ चलेगी अब यहां पर आप देख पा रहे हो कि यह तरीके से त्रिभूज आकार में है तो यहां पर बी जो है तीन हो गया है ठीके अब यहां पर जो है इनके बीच में कितने बंध हैं एक बंध है तो यहां पर संख्या क्या हो गई एक जब हम इनकी बात कर रहे हैं तो यहां पर एक दो और तीन बंध है तो यहां पर संख्या कितनी हो गई तीन यहां पर हम देख रहे हैं तो दो बंध हैं तो यहां पर बंधनों की संख्या कितन परमाडविक के लिए आ रेखिय के लिए 6 और रेखिय के लिए कितना प्राप्त होता है रेखिय के लिए 7 प्राप्त होता है ठीक है तो इस तरीके से स्वतंतरता की कोटी ग्याद की जाती है एक बार फिर से यहाँ पर देख लेंगे कि यहाँ पर एक परमाड़ू जो है यह तीनों अक्षो में स्वतंतरता रूप से, स्वतंतरा रूप से क्या कर रहा है, गती कर रहा है, ठीक है, और यहाँ पर केवल एक ही अडू है, इसकी स्वतंतरता की कोटी कितनी हो गई, तीन हो गई, तीनों दिशाओं में गती कर रहा है, यहाँ पर क्या है, इनके बीच में ए पर बंध है ठीक है क्या है बंध है तो जैसे कि यहां पर पड़मारों की संख्या क्या हो गई दो तो हमने सुत्र देखा क्या 3A-B ठीक है स्वतंतरता की कोटी तो यहां पर हो गया तीन दूना और यहां पर B की जो संख्या एक बंध है तो यह एक हो गया और यहां से आ गया गया स्वतंतरता की कोटी 5 अब यह गती कैसे करेंगे तो यह बिल्कुल जो है तीनों अक्ष में गती करेंगे दोनों साथ साथ में साथ साथ में गती करेंगे और साथ साथ दो अडू है तो दो अडू की घुर्णन गती तो वहां से भी आप 3 प्लस 2 आप देख सकते हैं जो हम लोगों ने स्वतंतरता की गती स्वतंतरता की कोटी के जो प्रकार देखें वहां से भी खीके स्वतंतरता की कोटी के जो प्रकार देखें वहां से भी आप यहां पर इसको क्या कर सकते हो calculate कर सकते हो बहु पर्माणविक के लिए बहु पर्माणविक के लिए जब स्वतंतरता की गोटी बात कर रहे है तीन बंद है और यहाँ पर क्या है तीन अडों तो यह तीन गुणा तीन माइनस तीन गुणा तीन माइनस तीन तो यह तीन थी यह नौ माइनस 3 बराबर कितना होगे, अच्छ है, जब हम किसके लिए बात करते हैं, यहाँ पर अर्रैखिक अनुओं के तत्व के लिए जब हम बात कर रहे हैं, तो यह हो गई क्या? स्वतन्तरता की कोटी, अब इनको जो है, स्वतन्तरता की कोटी के प्रकार के अधार पर, अगर हम देखेंगे ये तीनो तीनो तीन परमाणू है और तीनो साथ साथ गति करेंगे तो ये तीनो अक्ष में जो है जाएंगे x y और जैडक्ष ठीक है क्या करेंगे x y और जैडक्ष ठीक है लेकिन यहाँ पर क्या होगा spinning motion मतलब घुर्णी गती तीनों अनुवों में spinning motion याने की घुर्णी गती भी होगा तो 3 प्लस 3 यहाँ पर च्छाए तो इस तरीके से भी आप स्वतंतरता की कोटी जो है ग्याद कर स परमारिक और बहु परमार्विक तत्वों के उधारन भी आपको जो है बिल्कुल पता होने चाहिए यह त्योरी question भी आपको एक्जाम में बिल्कुल पूछ सकता है और बहु विकल्पिय प्रेश्ण के रूप में आपको स्वतंतरता की कोटी ज्याद करने के लिए भी सवा अपको पूछे जाते हैं अगला टॉपिक है बढ़ते हैं आगे उर्जा के सम विभाजन के नियाम की तरफ तो भाई जो गैस में जो है अरुड़ा नहीं है मालो कि एक सिलेंडर है इस सिलेंडर में ऊर्जा नहीं थैट है अब यह जो उर्जा है वो गैस के परमारूवों म जो है शुने कभी नहीं हूती गति ँर्जा निरंतर जो है उनकी बनी रहती है वो लगातार क्या करते रहते हैं गती करते रहते है और उनके बीच में अगर टकराव उता है तो वहाँ पर जो है वह किसी भी प्रकार से उर्जा का उत्सर्जन भी नहीं करते हैं ठीक है तो इस तरीके से जब हम देखेंगे उर्जा के सम विभाजन के बारे में तो बहुत से कड़ों से मिलकर बने किसी निकाय में या किसी सिलेंडर के गैस में ठीक है क्या होती है आंतरी गतिज उर्जा इसकी सभी स्वतंत्र कोट ये जो हम क्या करते हैं अगर हम इसका जो सम्विभाजन का नियम जब देखते हैं तो परम provocative पर साम्य अवस्था में किसी निकाहिए के लिए क्योंकि देखो param परम plag deep अवस्था में मतलब कि下 सम्य और गैशचमानूरी निकाहिए में क्या हुआ है फैला हुआ है तो साम्य वस्था में किसी निकाई के लिए प्रत्येक स्वतंतरता की कोटि से संबंध प्रतिकंद ओसत आंतरीक गति जुझा कितनी हूती है एक बटे-दो केटी होती है। प्रत्येक्षक नकी आन्तरिक गति ग्ठीर दधांग्या बटे दो केटी ये प्रत्येक्षकण के लिए बताया जारा है जहां पर के जो है बोल्ड्र्द मेंन नियतां इसका मान भी हम और एड़ी देख चुके हैं ठीक है तो यहां पर प्रत्यक鉷क की उर्जा जब हमको उस निकाय का जो अउसत वेग है सारे कड़ों के लिए वो V का वर्ग हो जाएगा अब हम दोनों पक्षों में हमने क्या किया है दोनों पक्षों में हमने एक बटे दो M का गुड़ा दोनों पक्षों में किया लाफ साइड में और राइट साइड में तो हम यहाँ पर देख र लूप में तीक है अब यह जो तीनों तरफ वितरित रहेगी और हम लोगोंने क्या देखा कि एक के लिए क्या है एक बटे दो केटी अब तीन है तो तीन के लिए क्या हो जाएगा 3 by 2 केटी हमने पहले ही यहाँ पर गतेज उर्जा 3 by 2 केटी जो है कुल उर्जा अरड़ी हम न प्रकार से जो कुल उर्जा तीन बटे दो केटी है उसको क्या किया गया है एक्स वाई और जड अक्ष में स्वतन्तरता की कोटी के अधार पर क्या किया गया है तो यह क्या हो गया तो आपका उर्जा के सम्विभाजन का नियम, ठीक है? चालो, अब गैसों की विषिष्ट उश्मा की हम बात करते हैं, जो हम लोगों स्वतंतरता की केट कोटी में, एक परमाणू ध्वी परमाणू और त्री आने की बहुत परमानू. गयस के लिए जो हम लोगों ने सवतंतृता की निया है, कि देखो उश्मा कद्की में आप इसके बारे में पड़ते हैं डिटेल में ये मेयर के सुत्र के नाम से भी समीकरण जो है जाना जाता है जोसका किसी भी गैस का तापमान ठीक है किसी भी गैस का दापमान अगर हमको क्या करना है एक डिग्री सैंटिग्रेट बढ़ाना है तो एक डिग्री सैंटिग्रेट बढ़ाने के लिए एक डिग्री सैंटिग्रेट बढ़ाने के लिए हमको जो आवश्यक उश्मा की आवश्यक्ता होती है वो क्या कहलाती है विशिष्ट उश्मा जैसे उधारन के लिए मैं आपको बता दी हूँ अगर मालो की AC का टैंपरेचर आपका 25 डिग्री है अगर आप क्या करते हो 25 से 26 ड now के लाएगी और हमने यहां पर वुष्ट उश्मा को हम क्या करते हैं सी से से रिप्रेजेंट करते हैं और जहब हम नियत आईतनले बात करते हैं थीकल कले लिए нीट लाद के लिए जब हम बात करते हैं एक परमाडुक के गैस की विशिष्ट उश्मा की बात करते हैं तो सबसे पहले उर्जा उर्जा जो है हम यहाँ पर देखेंगे तो स्वतंतरता की कोटी कितनी होती है एक परमाडुक के लिए तीन तो जो हम लोगों को यहाँ पर हम लोगों ने उर्जा क वितरन सम विभाजन जो हम लोगों नहीं देखा था तो वहां से हम लोगों ने यहाँ पर 3 सुत्त्रता की कोटी केन सारे हाँ पर उर्जा का जो वितरन देखा तो कुल उर्जा हम लोगों को प्राप्त हुई कितनी 3 बटे 2 RT एक परमाणुक गैस के लिए ठीक है अब एक परमाणुक गैस के लिए हमको प्राप्त हुए अब जो विशिष्ट उश्मा है CP और CV इसके आधार पर इसके आधार पर जो है यहाँ पर गैसों की विशिष्ट उश्मा में तो यह explanation आपको मिल जाएगा कहाँ पर यह explanation आपको मिल जाएगा thermodynamics याने की उश्मागत्की में तो यहाँ पर सिफ हम उर्जा का वितरन जैसे की देख रहे हैं द्वी परमाडुक की अगर हम बात कर रहे हैं तो यहाँ पर द्वी परमाणुक के लिए आपको जो है स्वतंत्रता की खोटी पांच प्राप्त हुई थी तो यहां पर उर्जा द्वी परमाणुक गैस के लिए जो आपको यू यहां पर प्राप्त होती है और इनकी जो विशिष्ट उश्माओ का वित्रण है इनकी विशिष्ट उश्मा तो यह बहु परमाड़ू के लिए क्या हो जा रहा है छे यहां पर इसकी स्वतंत्रता की कोटी हो जा रही है कुलूर्जा यहां पर हो जाएगी क्या थ्रियार्टी तो इस तरीके से आप जो है यहां पर गैसों की विशिष्ट उश्मा जो है ज्याद कर सकते हैं अब बढ़त होती है और यहां तर यहां क्या रहे है अब यहां पर कई सारे मुक्टपत है तो इसलिए हम लोगोंने उसको लैंड़ा चैसे की हमने रेप्रेजेंटेंट किया है अगर हम इनके कुल मुक्तपत की बात करते हैं ठीक है तो यहां पर हमको इनका क्या निकालना पड़ेगा और किसी भी चीज का माध्य निकालने के लिए हम क्या करते हैं हम सारे उनके इंडिविज्वल वैल्यूस को जोड़ देते हैं और जितनी संख्या में वो वैल्यूस को हमने वाग देंगे तो हमको यहाँ परॉसत माध्ह स्वारी और शात मुक्तफ यान है की माध्य मुक्तफ यहाँ पर आपको प्राप्थ हो जाएगा और दूसरा तरीकह की माध्य मुक्तपत ये सुत्र की सहाइता से कि जो अनू की माध्यचाल हम लोगों को ने ग्याद की है ठीक है तो उस अनू की माध्यचाल से अगर हम क्या करेंगे टक्कर आवृत्ति को जब हम भाग देंगे तो इसकी सहाइता से भी हम क्या कर सकते हैं यहाँ पर माध्यमुक्तपत ग् है इस डाइग्राम में मालों की यह सिलिंडरिकल शेप में आपको यहाँ पर बरतन लिया गयाँ है अब Maaloo की बहुत सारे अनूत है लेकिन अगर हम एक अनू की बात कर नहीं तो इस तरीके से ये द्रिन गोलाकार है द्रिन गोलाकार जिसका व्यास आपको यहाँ पर जो है इस अनु का व्यास यहाँ पर आपको डी बताया गया है ठीके और इसके बाद अब यह मानलो की गतीशील है गतीशील है तो यहाँ पर जो विस्थापन है विस्थापन बराबर क्य हो जाएगा वेग गुणा समय क्योंकि क्या होगा गती शील है लगातार गती करते रहेगा तो मान लो कि दो अनुओं के बीच में टक्कर हुई, तो आपको मुक्तपत फ्री पाथ आपको प्राप्त होगा, क्या प्राप्त होगा आपको, फ्री पाथ प्राप्त होगा दो अनुओं के बीच टक्कर में, ठीक है, तो ये जो फ्री पाथ आपको मिलेगा, वो दो टक्कर, दो सतट टक् ठीक है अब यह जो दूरी है यह जो दूरी है यह आप कैसे निकाल सकते हो तो यह जो दूरी है वह आप वेग चाल गुणा समय है ना दूरी बराबर यह विस्थापन बराबर वेग गुणा समय यह दूरी बराबर चाल गुणा समय ठीक है तो यहाँ पर हम लोगों ने वी क् पर यहां पर टकर हो रहा है ठीक है तो छेत्रफल गुणा दूरी से हम लोगों को यहां पर क्या मिल जाएगा आईतन मिल जाएगा यह आईतन हम लोगों को आगे चल के काम आएगा हम लोग फाइंड आउट करेंगे ठीक है कोई बात नहीं जो explanation मैंने आप लोगों को यहां पर दिया एक अणू के लिए अगर सेम चीज को आप एन अणू के लिए अगर आप देखेंगे और यह सारे के सारे अणू क्या करें एक समान वी वेक से जो है आगे बढ़ रहे हैं ठीक है तो इनके लिए हम यहां पर माध्यमुक्त पत का क्या कर ओढ़ने देखेंगे यहां पर मैंने आपको आई तन की बात बताई है तो यहां पर जो है आई तबराबर क्या हो गया है आपका आई तन बराबर छेतरफ необходимоंपा दूरी क्या हो गया छेतरफ equally हम लोगों ने रख दिया है छेत्रफल बराबर हम लोगों ने पाई डी का वर्ग इसलिए लिया है पाई डी का वर्ग इसलिए लिया है क्योंकि यहां पर आपका व्यास अनुओं का व्यास है वो डी रखा गया है अनुओं का व्यास और उसके आधार पर हम लोगों ने यहां पर छेत्रफल पाई डी का ये हो गया आपके एक अड़ों के लिए हो गया एक रूँ के लिए हो अगर आप एन अड़ों की संख्या के लिए आया हो जाएगा यह आईतन अब यह यहाँ पर जो है मुक्तपत हम यहाँ पर देख रहे हैं क्या धेख रहे हैं मुक्तपत डेल्टा डेल्टा बराबर जो हम लोगों ने Lambda one Lambda two plus Lambda three plus Lambda N बटे and जो हम लोगों ने देखा था ठीकना तो उपर में सुत्र के आधार पर पर रखा गया है इस सुत्र के आधार पर जो है ये समी करण में वैल्यूसे जो है वो रखी गई है अब यहां से जो है हम देखेंगे तो क्या हो जाएगा यह हमारा V delta T और V delta T एक और यहां से हमारा जो समीकरण माध्यमुक्त पत के लिए आएगा एक बटे पाई डी का वरग एन ठीक है अब पाई डी का वरग एन ये माध्यमुक्त पत का जो समीकरण आता है तो यहांपर क्या हुआ कि व्यभारिक्ता में साइंटिस्ट ने बहुत सारे इसके प्रती रिसर्च करें एक्सपेरिमेंट करें और उन्होंने पूरे सिलेंडर में जो बहुत सारे अनों की संख्या एन हम लोग यहां पर देख रहे हैं ठीक है इसका बार बार आंकलन किया आंकलन करने के आधार पर उ पर्गमूल दो का भाग दे देंगे तो वास्तविक्ता में आपको यहां मान बार बार विभिन प्रयोगों के द्वारा प्राक्ट हुआ ठीक है तो इस समीकरन में सुधार करते हुए उन्होंने इस सुत्र को क्या किया फाइनल किया माध्यमुक्तपत के व्यंजक के रूप में ठीक है माध्यमुक्तपत के व्यंजक के रूप में अब यहां पर एन का हमने क्या किया है यहां पर यह जो एन है इस एन के जगह में हमने यह समीकरन कैसे प्राप्त किया तो इस एन की जगह में हम लोगों ने जो है यह मान रखते हुए यह मान रखते हुए एन की जगह में हमने मान रखते हुए यह समीकरण भी है प्राप्त किया है तो यह माध्य मुक्त पत्त का व्यंजक का हम लोगों ने एक बार रिविजन हमने देख लिया है ठीक है आवो ग्रादो संख्या की अगर हम बात करते हैं तो आवो ग्रादो संख्या का मतलब आपको पता है कि ज़ो यहां संख्या वियांगे वियाख्त करेंगे आदर्स-गैस-टमिकर्णINO एक मोल स्केवित लिए हम लोगों ने देखा दपर राबर आर्टी स्ब्सक्राइब हम पहले हम पर प्धाइए चुके यहाँ पर जो है यह क्या है गैस का सारवत्रिक नियतांग जिसको हम रिडबर्ग नियतांग भी हम बोलते हैं ठीक है अब इस तरीके से जो है आवोगरादो संख्या और बोल्डमें नियतांग के बीच में क्या होता है संबंद आर बराबर एन एक ठीक है तो के की जगा गैसा का रिफ्दोर संख्या जिसका जो है नियतांग के लिए लिए और सेसे 清楚 में की संख्या ग्यात करने के लिए या ऒर निश्विद मात्रा के पदार्थ में दो की संख्या ग्यात करने calculate करने के लिए इस आवगरादो संख्या का जो है इस्तमाल किया जाता है इसी वज़ा से ये काफी जादा महत्वपोन भी है तो हमने इस chapter के सभी topic जो है quick revision के रूप में one shot revision के लिए यहाँ पर हम लोगों ने देख लिया है तो अमीद करती हूँ कि आपके लिए ये lecture बहुत ज करते रहना है और अगर ये video अच्छा लगा तो आपको इस video को like जरूर करना है क्योंकि यह हमारा उत्साह लगातार बढ़ाता है और बिल्कुल हम लगातार महनत करते हूँ अपने सभी व्यारे बच्चों के लिए लगातार जो है videos लेकर के निरंतर lectures लेकर करके हम आ रहे है comment section में लिखकर आपको नीचे जरूर बताना है कि next video आपको किस chapter का one shot आपको चाहिए तो जल्द से जल्द मिलती हूँ मैं अपने next lecture में अपने सभी बच्चों से और तक तके लिए बाए बच्चों